नमस्कार दोस्तों, SWAAD BEMISAL चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम समा या सामक के चावल की खिचड़ी बनाएंगे। खिचड़ी बनाने के लिए हमें समा या सामक का आटा चावल चाहिए। मैंने ये पहले से ही भिगो के रखे हुए हैं। बारीक कटे हुए आलू, बारीक कटा धनिया, टमाटर, मिर्च, स्वादानुसार नमक और जीरा। बनाने के लिए आप घी या तेल किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक भगोना लिया है। भगोना गरम, बर्तन गरम होने पर मैं इसमें घी या तेल डालूँगी। व्रत के लिए घी या मूंगफली का तेल ही सही रहता है, तो मैंने यहाँ घी का इस्तेमाल किया है। घी के गर्म होने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा सा जीरा डालूँगी। जीरा आपको ज़्यादा नहीं भूनना है और ना ही इसमें हींग डालनी है। आपको थोड़ा सा जीरा डालना है और उसे काला नहीं होने देना, हल्का ब्राउन होते ही उसमें हमें आलू डाल देने हैं। देखिए, अब मैं इसमें आलू डाल देती हूँ। आलूओं को हमें हल्का सा पकाना है, हमें उसे ज़्यादा नहीं पकाना है। आलूओं में इसके बाद हम थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि आलू अच्छे से पक जाएं। हमें इन्हें पूरी तरह नहीं पकाना है, बस हल्का सा पकाना है, क्योंकि बाद में फिर ये खिचड़ी के साथ पानी में भी तो पकने हैं। अब इसे हम नमक को थोड़ा आलू में मिला दें और इसे हम थोड़ा अब थोड़ी देर घुमाएंगे, पकाएंगे और फिर इसको हम ढककर पकाएंगे। मुझे यहाँ थोड़ा घी कम लग रहा था तो मैंने इसमें घी और डाल दिया है। आप अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। घी डालने के बाद मैं इसे थोड़ी देर पकाऊंगी ढक करके। ये देखिए, आलू अब पक चुके हैं। इसके बाद अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर और मिर्च दोनों हम साथ में ही डाल सकते हैं। ये देखिए, अब मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। अब आपको टमाटर और आलूओं को साथ में पकाना है। इस तरह से घुमा घुमा कर करछी से हिलाकर आपको इसे पकाना है। देखिए, अब आपको इस, इस पॉइंट पर आपको अपनी गैस धीमी कर देनी है। मैं अब तक अपना सारा काम धीमी गैस में ही करती आई हूँ और अब आप यहाँ पर भी आपको गैस धीमी ही रखनी है। ध्यान रखिएगा, गैस तेज़ नहीं करनी है। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसमें धनिया डालूंगी और इसे मिला करके अच्छे से पकने को रख दूँगी।
ये देखिए, अब हमारे मसाले सब कुछ पक चुके हैं, आलू भी और टमाटर दोनों एक साथ पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे, अब इस पॉइंट पर हम इसमें फिर से थोड़ा बहुत धनिया डालेंगे और सामक के चावल डालकर इसको अच्छे से तेज़ गैस पर पकाएँगे। इस पॉइंट पर आपको गैस तेज़ कर लेनी है और अच्छे से इसे हिला हिला कर भूनना है बहुत अच्छे से, ताकि इसका जो टेस्ट है वो बहुत इन्हेंस हो जाए। आपको बहुत अच्छे से पकाना है इस पॉइंट पर। इससे हमारे चावल तो भुनेंगे ही, साथ में आलू और टमाटर का टेस्ट उसमें बहुत अच्छे से आएगा। ये देखिए, इस तरह आपको घुमा घुमा कर करछी से अच्छे से आलू, टमाटर और चावल को भूनना है। बिल्कुल अच्छी तरह से इसे भूनते जाएंगे। इस अब आपको गैस अभी तेज़ ही रखनी है, गैस अभी स्लो नहीं करनी है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ आधी कटोरी चावल लिए थे, उसमें मैं दो कटोरी पानी डाल रही हूँ। ये देखिए, पानी डालने के बाद थोड़ा सा और हम इसको घुमा देंगे, अच्छे से मिला देंगे और फिर इन्हें पकने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा इसमें हम धनिया डालेंगे और पकने के लिए रख देंगे। ये देखिए, अभी से ही रंग इतना अच्छा आ रहा है, तो बाद में बनकर तो ये बहुत ही अच्छी तैयार होती है। व्रत का मतलब ही होता है कि कम मसाले, मतलब बहुत ही लाइट खाना खाना और अपने शरीर को डिटॉक्स करना। और इसमें कोई भी ऐसा मसाला नहीं है जो आपके शरीर के लिए हानिकारक हो। सब बहुत अच्छे और बहुत ताज़े मसाले हमने इसमें डाले हैं। हमने ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल भी नहीं किया है, तो घर पे बहुत कम मसालों में आप ये रेसिपी बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसको 10 मिनट के लिए यहाँ पकाया है और ये इस तरह से बनकर तैयार है। तेल ऊपर आ गया है, तो ये एक हम कह सकते हैं निशान नहीं होती है कि हाँ आपकी खिचड़ी पक चुकी है, तेल ऊपर आ जाना चाहिए। अब मैं इसे अच्छे से पका लूँगी, मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी। ये देखिए, इस तरह से इसका रंग भी बहुत अच्छा आया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालूँगी। हरा धनिया हर सब्ज़ी के टेस्ट को बहुत अच्छा, बहुत इन्हेंस कर देता है और हम इसमें भी धनिया डालेंगे। ये देखिए, इस तरह से धनिया डालने के बाद अब मैं इसे प्लेट में सर्व करूँगी। बच्चे, बड़े, बूढ़े सबको ये खिचड़ी बहुत पसंद आती है। आप इसे घी के साथ दीजिए, दही के साथ दीजिए, अचार के साथ खाइए, ये हर चीज़ के साथ बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए, ये देखिए, अब मैंने इसे दही के साथ सर्व किया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मैंने इसे दही के साथ सर्व किया है, आप घी के साथ भी कर सकते हैं। घी के साथ भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप ऐसे ही मेरा सपोर्ट करेंगे तो मैं और भी वीडियो बनाऊंगी और आप सबको स्वादिष्ट खाना बनाना सिखाऊंगी। Okay, thank you.